मेरी फुलवारी में आप सभी लोगों का स्वागत है दोस्तो आज हम फिर एक नए वीडियो के साथ मिल रहे हैं आप देखी रहे हैं मेरे सामने एक पौधा है जिसे आप पहचानते होंगे ये रेन लिली का पौधा है दोस्तो ये बहुत ही अच्छा पौधा होता है और बरस साथ के मौसम में जैसे ही बारिश की बूंदे पड़ती है वैसे ही ये खिल उठता है और आप देख सकते हैं हमारी ये कई पौध में लगा हुआ है वाइट कलर का बहुत ही खुबसूरत प्लांट है आपको पत्या नजर नहीं आएंगी इतने अधिक इसमें फूल लगते ह और फूल देखिए एक स्टिक के उपर लगते हैं इसके अंदर से स्टिक निकलती है और उसमें बहुती फ्लावरिंग होती है और ये फूल भी 4-5 दिन अच्छे से ये टिक जाता है इसके लिए पौट की भी जरूरत नहीं होती है आप छोटा पाट बड़ा पौट किसी भ लगा सकते हैं देखिए एक नमकीन की ठैली में लगा हुआ है उसके बाद ये एक छोटे से बोतल भी में मैंने लगा के रखा है ये बहुत दिनों से लगा है और इसमें भी 4-5 फ्लावर लगतार लगते रहते हैं ये कई कलर में भी आता है देखिए ये हमारा पिंग कलर है और इधर मैंने दिखाया white color है और इसका एक दोस्तो yellow color भी आता है वो color मेरे पास अभी garden में है नहीं ये दो color ही है और इसको आप एक बार अपने नर्शी से लेकर आएंगे तो उसके बाद इसको दुबारा खरीदना नहीं पड़ेगा इसके bulb आपस में ही बढ़ते रहते हैं और इतने गमले को भर देते हैं कि आपको हर सीजन में इनके बल्ब को कम करना पड़ेगा तो इसमें जैसे ही ये बरसात के जून से ही खिलना शुरू हो जाते हैं तो जून से पहले ही आप फरवरी मार्च में इस पॉर्ट में ज्यादा फूल लगे इसके लिए आप इसकी म फ्रावरिंग की संख्या है वो बढ़ जाएगी और मैंने भी नर्सरी से केबल चार पांच बल्ब लेकर एक बार में आई थी और तब से मैंने अपने घर में इसमें कम से कम दस प्लांटर बना लिए हैं और हर जगे घर में लगे हुए हैं ये जो पॉधा है बहुत ही अच ये बहुत ही अच्छा ओप्शन है आप इसे अपने घर में लगा सकते हैं और इस तरीके के फ्लावर पा सकते हैं लगातार चार पांच महिने तक इसमें फ्लावर लगते ही रहते हैं उसके बाद अगर इसका सीजन चला जाता है फ्लावरिंग इसमें नहीं लगती है तो भ तब इसमें फूल नहीं भी होते हैं तो इस तरह पत्तियों के रूप में बहुत ही कुपसुरत लगता है तो दोस्तों आप भी रेन लेली के पौधे को अगर आपके घर में नहीं है तो आप इसे जरूर लगाए ये पौधा आपको बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग देग तो अब इस वीडियो को यही पर समाप्त करती हूँ अगले वीडियो में फिर किसी टॉपिक के साथ पिलूँगी तब तक के लिए धन्यवाद